एक बोनस शेयर देगी कंपनी, साथ ही 10 टुकड़ों में बंटेगा स्टॉक, हुआ ऐलान bonus share and stock split. Small cap company IFL Enterprises IFL Enterprises अपने निवेशकों को तगड़ा मुनाफा देने का ऐलान किया है। कंपनी ने अपने निवेशकों के लिए बोनस शेयर और स्टॉक स्प्लिट की घोषणा की है। IFL Enterprises का शेयर शुक्रवार को एक परसेंट से ज्यादा गिरकर एक सौ तिरपन दशमलव छह शून्य रुपये पर बंद हुआ। कंपनी ने क्या कहा? शेयर बाजार को दी जानकारी में कंपनी ने बताया, कंपनी के निदेशक ने 30 मार्च 2023 को आयोजित बैठक में स्टॉक स्प्लिट के लिए record date को मंजूरी दे दी है। स्प्लिट के तहत एक शेयर को 10 टुकड़ों में बांटा जाएगा। वहीं इसके लिए record date के रूप में 21 अप्रैल 2023 को तय किया है। इसके अलावा कंपनी ने बोनस इक्विटी शेयरों को जारी करने का भी ऐलान किया है। इसके तहत निवेशकों को मौजूदा चार शेयरों पर एक बोनस शेयर दिया जाएगा। कंपनी के share price history. IFL Enterprises के शेयर बुधवार को बीएसई पर एक सौ तिरपन रुपये साठ पैसे के स्तर पर बंद हुए, जो पिछले बंद एक सौ बावन रुपये पाँच पैसे से एक दशमलव शून्य दो परसेंट अधिक है। स्टॉक ने एक लाख छियासठ हजार सात सौ छब्बीस शेयरों का कुल वॉल्यूम औसत और एक लाख सत्ताईस हजार नौ सौ चौंतीस शेयरों या छिहत्तर दशमलव सात तीन परसेंट का डिलीवरेबल वॉल्यूम औसत दर्ज किया। स्टॉक ने पिछले पाँच वर्षों में तीन हजार तीन सौ पाँच दशमलव सात छह परसेंट और पिछले तीन सालों के दौरान एक हजार आठ सौ सत्रह दशमलव छह शून्य परसेंट का मल्टीबैगर रिटर्न दिया है। पिछले साल की तुलना में स्टॉक का मल्टीबैगर रिटर्न सात सौ उनतीस दशमलव तीन सात परसेंट था और वाईटीडी 2023 में इसमें आठ दशमलव पाँच पाँच परसेंट की वृद्धि हुई है। स्टॉक ने एक सौ सत्तासी रुपये बीस पैसे के बावन सप्ताह के हाई 24 मार्च 2023 को और 29 मार्च 2022 को बावन सप्ताह के निचले स्तर सोलह रुपये तिरासी पैसे को टच कर लिया था। यानी मौजूदा बाजार प्राइस स्टॉक एक साल के निचले स्तर से आठ सौ बारह दशमलव छह पाँच परसेंट ऊपर और हाल के एक साल के हाई से सत्रह दशमलव नौ चार परसेंट नीचे कारोबार कर रहा है। कंपनी के बारे में। कंपनी दिल्ली बेस्ड एक पेपर ट्रेडिंग इंडस्ट्री है। यह निगम बॉन्ड, स्टॉक और अन्य फाइनेंस इंस्ट्रूमेंट्स को खरीदने और बेचने के कारोबार करती है। इसके साथ ही कंपनी तरह तरह के पेपर और उससे जुड़े सामान डिस्ट्रीब्यूट करती है। इसका मार्केट कैप दो सौ उनासी दशमलव चार तीन करोड़ रुपए है। कंपनी की तिमाही नतीजे। बता दें कि IFL Enterprises को दिसंबर 2022 तिमाही में शुद्ध लाभ 15 पैसे करोड़ का हुआ था, जबकि दिसंबर 2021 की समाप्त तिमाही में दो रुपये छत्तीस पैसे करोड़ का शुद्ध घाटा हुआ था। यानी कंपनी साल भर में घाटे से मुनाफे में आ गई है।
क्यू तीन एफ वाई तेईस में फर्म ने 50 पैसे करोड़ के संचालन से रेवेन्यू की जनरेट किया। यह क्यू तीन एफ वाई बाईस के सत्तावन पैसे करोड़ के रेवेन्यू से बारह दशमलव दो आठ परसेंट कम रहा। IFL Enterprises का ईपीएस एफ वाई तेईस की तीसरी तिमाही में आठ पैसे सीआर था, जबकि एफ वाई बाईस की इसी तिमाही में सात रुपये सत्तासी पैसे का घाटा हुआ था।